आज हम बनाएँगे chole bhature. मैं हूँ वर्षा, मेरी varsha's kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए 250 ग्राम छोले को मैंने ओवरनाइट थोड़ा सा खाना सोडा डालकर भिगो लिया था। तो छोले हमारे अच्छे से भीग के तैयार है, इसे मैंने धो लिया है। अब धुले हुए छोले को हम कुकर में डाल लेंगे। थोड़ा सा पानी और डाल लिया है, आधा चम्मच नमक और थोड़ा सा बेकिंग सोडा डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कुकर का ढक्कन लगा देते हैं और इसे हम गैस पे चढ़ा देंगे। गैस जलाकर पाँच से छः सीटी आने तक छोले को उबाल लेंगे। तो छोले उबल रहे हैं, जब तक भटूरे की तैयारी करेंगे। तो यहाँ मैंने एक कप आटा डाल लिया है। टोटल मैं ढाई कप आटे के भटूरे बना रही हूँ। तो ढाई कप मैंने मैदा डालकर इसे अच्छे से छान लिया है। थोड़ा सा नमक डालेंगे, आधा चम्मच, चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चार चम्मच दही डाल लेंगे, जिससे भटूरे हमारे बढ़िया फूले फूले बनेंगे। अच्छे से दही को भी आटे के साथ मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका सॉफ्ट डो लगाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से अच्छे से मसलते हुए मैंने भटूरे का आटा इस तरह से गूंद के तैयार कर लिया है। तो इस तरह से भटूरे का आटा तैयार है। लास्ट में एक चम्मच देसी घी इसके ऊपर लगा देंगे और घी लगाकर आटे को 15 मिनट रेस्ट पे छोड़ेंगे। अब छोले का मसाला बनाने के लिए आधा इंच अदरक, आठ कलियाँ लहसुन की, दो मीडियम आकार की प्याज को काट कर मैंने मिक्सी जार में डाल लिया। खड़े मसालों में एक तेज़पत्ता, एक टुकड़ा दालचीनी का, एक badi elaichi-1, चार लौंग, आधा चम्मच जीरा, आठ दस काली मिर्च डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे। इधर चार मैंने मीडियम आकार के टमाटर, दो हरी मिर्च, इसको भी अलग से पीस के तैयार कर लिया है। तो दोनों मसाले तैयार है। इधर हमारे कुकर भी में छोले भी उबल के तैयार हैं, अच्छे से उबल चुके हैं, चेक कर लेते हैं। तो देखिए छोले हमारे बढ़िया से अच्छे से सॉफ्ट हो गए। अब छोले को हम किसी बाउल में इस तरह से निकाल कर साइड में रख लेते हैं। अब कुकर में एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल के गर्म होते जो प्याज और खड़े मसाले का पेस्ट बना के रखा है उसे डाल लेते हैं और बराबर चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे प्याज को अच्छे से भून लेंगे। तो कलर चेंज होने तक प्याज को आपको अच्छे से भूनना है। तो इस तरह से देखिए प्याज हमारी भुन चुकी है, एकदम अच्छे से कलर आ गया है। अब जो टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट डाला था उसे भी इसमें डाल लेंगे। थोड़ा सा पानी, आधा चम्मच haldi-1, एक चम्मच dhaniya powder-1, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच नमक। आप सभी मसालों को प्याज टमाटर के साथ बराबर चलाते हुए अच्छे से इसको भून लेंगे। तो जब तक भूनना है, जो मसाला है हमारा ऑयल रिलीज़ करने ना लगे। तो इस तरह से मसाला भून लिया है। एक चम्मच कसूरी मेथी को इस तरह से हाथ से रगड़ के डाल दिया है। तो इसे भी मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे तो इससे टेस्ट और भी अच्छा आता है। तो मसाला हमारा देखिए अच्छे से भुन के तैयार है। लास्ट में एक चम्मच अमचूर पाउडर डाला है, तो थोड़ा सा पानी इसमें डाल दिया है मैंने, जिससे अमचूर पाउडर मसाले के साथ अच्छे से मिक्स होकर अच्छे से भुन जाएगा। तो मसाला तैयार है। अब उबले हुए छोले को मैं कुकर में डाल लेती हूँ। एक बार इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी डाल लेंगे। तो आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उतना पानी ऐड करें। तो मेरे यहाँ थोड़े पतले पसंद करते हैं तो मैंने थोड़ा सा पानी इसमें और डाल दिया। अच्छे से मिक्स करके ढक्कन लगाकर इसे मैं एक सीटी आने तक पकने दूँगी। इधर आटा भी हमारा पंद्रह से बीस मिनट रेस्ट कर चुका है तो इसे एक बार इस तरह से हल्के हाथों से इसको मसल लेंगे और अब भटूरे की लोई बना लेंगे। तो जितना बड़ा भटूरा बनाना है उतनी बड़ी आप लोई ले लें। तो इस तरह से भटूरे की लोई तैयार करेंगे जिस तरह से आप वीडियो में देख रहे हो। और इसी तरह से जो बाकी के भटूरे की लोइयाँ हैं पहले ही बना के तैयार कर लेंगे। तो भटूरे की लोइयाँ तैयार हैं। इधर हमारे कुकर में छोले भी बन चुके हैं, एक सीटी आ चुकी थी। तो इसे भी खोल के चेक कर लेते हैं और इसमें हरा धनिया डाल लेते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे और गर्मा गर्म छोले को मैं सर्व कर लेती हूँ। आप चाहो तो चमचे से थोड़े छोले को इस तरह से मसल लें और थोड़ा सा धनिया डालकर साइड में रखेंगे। अब भटूरे की एक लोई लेके मैं इसे बेल लेती हूँ। तो मीडियम आकार का मैंने बेल लिया है, थोड़ा सा सूखा आटा लगा लिया था क्योंकि आटा हमारा थोड़ा चिपक रहा था, तो इसे बेल लिया है। अब हथेलियों पे लेके इस तरह से थोड़ा थप थप करेंगे, भटूरे को बढ़ा लेंगे। इधर कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर लिया तो भटूरे को डाल देते हैं और हल्के हाथों से कलछी से इसको हम प्रेस करेंगे और गरम गरम तेल भटूरे के ऊपर डालेंगे तो भटूरा आपका भी इस तरह से एकदम गुब्बारे की तरह फूल के तैयार हो जाएगा। तो बहुत ही बढ़िया भटूरे बनते हैं, एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताया करें। तो इस तरह से अलट पलट कर भटूरे को मैंने बढ़िया से सेक लिया है। अब भटूरे को हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो वीडियो कैसा लगा एक बार प्लीज़ कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। और इसी तरह से दूसरा भटूरा भी मैंने बना लिया है, इसे भी कढ़ाई में डाल लेते हैं और इसके ऊपर भी गरम तेल डालेंगे और हल्के हाथों से प्रेस करके भटूरे के फूल तही से मैंने पलट लिया है। अलट पलट कर अच्छे से भटूरे को सेक लेंगे। तो ये भटूरा भी हमारा सेक गया है, प्लेट में निकाल लेंगे। छोले और प्याज के साथ सर्व करेंगे। Thank you for watching.